तो सभी को जय हिंद, जय भारत। मैं जुवेश कुमार स्वागत करता हूं आपका डिफेंस adda247 पर। तो सभी का welcome है, जल्दी से सभी लोग सेशन के साथ जुड़ जाइएगा। और आज हम dfccil के लिए अपना General Science का सेक्शन करेंगे। ध्यान रखिएगा, General Science का एक अलग से उसमें जनरल जो जनरल नॉलेज है वो तो पूछी नहीं है, वो सिंपल लिखा हुआ है history of railway, Indian railway, DFCCIL, general science और आपका रीजनिंग और एप्टीट्यूड। तो आपका इसमें जो ट्रेडिशनल हम ज्योग्राफी और इंडियन नेशनल हिस्ट्री और पॉलिटी पढ़ते हैं वो नहीं आता। इसमें आपका आता है आपका कौन सा टॉपिक, इसमें आपके आते हैं General Science और history of Indian railway and DFCCIL और उससे रिलेटेड जीके। तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, light year is related to which. बहुत ही पप्पू टाइप क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। त्रिलोकीनाथ गुप्ता सर को नमस्कार, कैसे हैं सर आप? भाई सभी लोग सुरक्षित रहें, अपना घर पे रहें। और ये इसका एग्ज़ाम जो होता है ना जल्दी होने के चांसेस हैं। मैं जैसे देख, देख रहा था, मतलब मेरे, मेरे कौन से ऐसे विश्वसनीय सोर्सेज है, इधर उधर मैं यूट्यूब पे वीडियो देख रहा था, तो मेरे को ये मतलब जो पिछले साल के एग्ज़ाम जल्दी लेते हैं, तो एग्ज़ाम तो इसका जल्दी होगा, लेकिन अभी स्थिति ऐसी है नहीं है ये भारत में कि एग्ज़ाम जल्दी होगा। नमस्कार सर, तो हेलो सर, तो स्पीड, हम्म, चलो ठीक है मैं बताता हूँ। देखो जो सबसे तेज चलती है ना वो क्या चलती है, हमारी प्रकाश, और प्रकाश से तेज होता है हमारा मन। जो प्रकाश की चाल होती है निर्वात में यानी वैक्यूम में। पहली बात तो हम में से आधे लोग ना वैक्यूम की स्पेलिंग गलत लिखते हैं। वैक्यूम की स्पेलिंग ये होती है V double C U M. Okay, vacuum में जो लाइट की स्पीड है वो क्या होती है, three into ten to the power eight metre per second होती है, यानी तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड होती है। वैसे अगर दे जा, देखा जाए तो दो लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ छिहत्तर किलोमीटर प्रति सेकंड होती है। निर्वात में एक साल में तय की गई दूरी को प्रकाश वर्ष बोलते हैं। स्पेस में, अंतरिक्ष में जो हम डिस्टेंस को मेजर करते हैं उसमें हम लाइट ईयर में मेजर करते हैं। लाइट ईयर में कितना डिस्टेंस होता है, nine point four six into ten to the power fifteen metres या पेंटामीटर्स बोलते हैं। लेकिन ये दूरी की सबसे बड़ी इकाई यानी डिस्टेंस की ये लार्जेस्ट यूनिट नहीं होती है। डिस्टेंस की सबसे लार्जेस्ट यूनिट कौन सी होती है आपकी, पारसेक होती है। पारसेक आपकी किसके बराबर होती है, पारसेक होती है आपका 3.26 लाइट ईयर के बराबर। That means 3.08 into ten to the power sixteen metres के बराबर आपकी क्या होती है, parsec. Parsec is the largest unit of distance, largest unit of distance. तो जो हमारा बैच होगा ना उसमें सबसे पहले मैं आपको यही पढ़ाऊंगा फिजिक्स में कि यूनिट्स, मेजरमेंट और यूनिट्स यही पढ़ाऊंगा। ओके, <clears throat> इसका जॉब प्रोफाइल क्या रहता है सर? इसका job profile is like, सी आर ए जो दिल्ली मेट्रो में होते हैं जैसे, और स्टेशन मैनेजर, दोनों इस तरीके का जॉब प्रोफाइल होता है, ठीक है। आपका मैनेजरियल स्किल्स भी होनी चाहिए। और इसमें जो मेडिकल है ना, लास्ट में मेडिकल लिखा है, एक्चुअली इसमें साइको टेस्ट है, ठीक है। वो ये नहीं देखेंगे कि तुम्हारा हाथ पैर कैसे काम कर रहे हैं, देखेंगे तुम्हारा हाथ पैर के अलावा तुम्हारा साइको कितना प्रेशर दे सकते हो। तो ध्यान रखना इसमें साइको टेस्ट भी है। और ये क्या बात है भाई, मतलब इतने स्टूडेंट देख रहे हो, अगर अच्छा ना लगे ना सेशन को तो डिसलाइक भी करना, लेकिन अगर अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा सेशन को। तो पारसेक कितना है, 3.26 लाइट ईयर्स होता है। ओके ओके आ, एक चीज अभी पीछे अभी मैं बता रहा हूँ, ध्यान रखेगा। और ध्यान रखेगा ये दूरी की यानी डिस्टेंस की सबसे लार्जेस्ट यूनिट है। और अर्थ और सन के बीच में जो डिस्टेंस होती है ना, उसे हम one astronomical unit one A U बोलते हैं, जो आपका कितना होता है 1.5 point five into ten to the power eleven metres होता है। वो कितना होता है 1.5 यानी 15 करोड़ किलोमीटर। अर्थ और सन के बीच जो दूरी है उसे हम क्या बोलते हैं, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट यानी खगोलीय इकाई बोलता है, जो 1.5 ठीक है into ten to the power eleven metres होती है। और एक होता है फर्मी, ठीक है, फर्मी, फर्मी क्या होती है आपकी स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ डिस्टेंस होती है, कितनी होती है ten to the power minus twenty eight metre per second है। देखो कितनी सारी चीज बता दी आपको। Okay, fermi is the smallest unit of distance, parsec is the largest unit of distance. हाँ बिल्कुल, आज तूफान आना है क्योंकि इसका रीजन क्या है, लो प्रेशर बन रहा है नॉर्दर्न इंडिया के ऊपर, इस वजह से आपका तूफान आना जरूरी है आज, ठीक है। और बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया, धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद। ओके सर, इसमें एक एग्जाम है, दो सर जी एक एग्जाम है, उसके बाद आपका साइको है। साइको में आपका रीजनिंग के ही क्वेश्चन होते हैं, तो रीजनिंग को बहुत अच्छे से पढ़िएगा। चलिए इसी बात पर इस क्वेश्चन का आंसर दो कि इलेक्ट्रिक स्टोव में हम कौन सा मेटल यूज़ करते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रिक स्टोव में हम कौन सा मेटल यूज़ करते हैं और बल्ब में हम टंगस्टन क्यों यूज़ करते हैं, जल्दी से बताओ। बल्ब में हम टंगस्टन क्यों यूज़ करते हैं, ये आंसर जरूर बताना और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। जल्दी से बताओ दोस्तों क्या होगा इसका आंसर, बहुत बेहतरीन तरीके से। हाँ ये फिगर, हाँ ये फिगर पीडीएफ में भी अवेलेबल होंगी, बिल्कुल ये फिगर आपको पीडीएफ में भी अवेलेबल होगी, डोंट वरी। आप लोग बस आंसर दो जल्दी से, ठीक है। इसका, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, कॉपर इनवार, ओके तो नाइक्रोम होगा, ठीक है। और ध्यान रखिएगा, और टंगस्टन जो होता है ना बल्ब में यूज होता है, टंगस्टन। अच्छा टंगस्टन को बल्ब में जो यूज करते हैं वो उसका ये, क्योंकि टंगस्टन का मेटल में सबसे हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है, टंगस्टन का मेटल में सबसे हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है 35 डिग्री सेल्सियस। टंगस्टन अगर कभी क्वेश्चन पूछा जाए सबसे भारी मटेरियल तो ऑस्मोनियम, सबसे हाईएस्ट मेल्टिंग पॉइंट तो टंगस्टन, सबसे लाइटेस्ट मटेरियल तो लिथियम, इस तरीके से लिख दूं क्या जल्दी से बताओ। ओके बिल्कुल, हाँ हाईएस्ट क्वालिटी मेल्टिंग होते हैं। ओके सर, ब्रांच पेपर की कैसे पढ़ाई करें, जैसे आपने पढ़ाई करी थी कॉलेज में ऐसे करिए पढ़ाई वढ़ाई। चलो इस क्वेश्चन का आंसर बताओ। सेकंड पेंडुलम Which execute one oscillation, second वाला जो पेंडुलम होता है, ठीक है, जो हमारा घड़ी में लगा होता है, सेकंड पेंडुलम होता है ना हमारा घड़ी में जो लगा रहता था पहले, तो वो आपका जो एग्जीक्यूट करता है एक ऑक्सिलेशन, यानी एक ऑक्सिलेशन कितनी देर में पूरी करता है, 1 सेकंड, 2 सेकंड, 3 सेकंड या none of these. Okay, 1 second, 2 second, 3 second, इसका आंसर क्या होगा जल्दी से बताओ, बताओ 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 फटाफट जल्दी से कि जो सेकंड पेंडुलम है वो कैसे करता है। ओके, अच्छा मैं लिख देता हूँ, चलो अभी लिख दूंगा, एक मिनट। इस क्वेश्चन का आंसर 2 सेकंड है, ठीक है। दूसरी चीज़ ध्यान रखिएगा, एक, एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि आ, जो पेंडुलम है ना, ठीक है, पेंडुलम ये आपका ग्रेविटी पे काम करता है। किस पे काम करता है? ग्रेविटी पे काम करता है। अब ध्यान रखिएगा पेंडुलम स्लो कब होगा, जो पेंडुलम है, ठीक है, ध्यान रखो, पेंडुलम जो है ये आपका स्लो, ऐसे पूछा जाता है फास्ट एंड स्लो कब काम करेगा, ठीक है, ये क्वेश्चन आता है, जरा ध्यान से सुनो। तो अगर गर्मी होगी, ओके, आपका गर्मी होगी तो ये स्लो काम करेगा, यानी हॉट टेम्परेचर होगा या समर होगा तो ये क्या होगा, गर्म, गर्म होगी तो ये स्लो चलेगा क्योंकि लेंथ बढ़ जाएगी पेंडुलम की। विंटर, विंटर और क्या कहते हैं, या कोल्ड, कोल्ड में ठंडे होने पे तेज काम करेगा। फिर इक्वेटर पे, इक्वेटर, इक्वेटर पे अर्थ का जो रेडियस है ना वो ज़्यादा, तो ग्रेविटेशन फोर्स इक्वेटर पे सबसे कम है और पोल्स पे ज़्यादा है, तो पोल्स पे फास्ट चलेगा और इक्वेटर पे क्या चलेगा, धीरे चलेगा। पोल्स पे फास्ट चलेगा, इक्वेटर पे धीरे चलेगा। वैसे 2 सेकंड इसका आंसर है। ओके, हाँ, SI unit of magnetic flux क्या है, ठीक है, SI unit of magnetic flux क्या है, वेबर, टेस्ला, हेनरी, ओम, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। Okay okay, XI unit of magnetic flux, तो SI unit of magnetic flux is weber. Okay, SI unit of magnetic flux is weber. Okay, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, वेबर होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन वेबर, और इसमें जो टेस्ला है ना, ओम तो आपका रेजिस्टेंस का होता है, ओम आपका रेजिस्टेंस का होता है, ठीक है। हेनरी जो होता है और टेस्ला जो होता है, टेस्ला आपका जो यूनिट होता है वो आपका मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी का होता है। किसका होता है? टेस्ला जो यूनिट होती है किसकी यूनिट होती है? टेस्ला जो आपकी यूनिट होती है वो आपकी किसकी यूनिट होती है? मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी की होती है शायद। किसकी होती है? मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी की आपकी होती है। हाँ बिल्कुल सही, टेस्ला जो होती है मैग्नेटिक, मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी की आपकी क्या होती है, क्वेश्चन रिपीटेड तो नहीं कह सकते, हाँ कंसेप्ट वाइज थोड़ा सा सेम रहेंगे क्योंकि पेपर में इसी तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। और ध्यान रखिएगा आपका हेनरी जो होता है, रेडियो एक्टिविटी की तो जो होती है बेक्यूरल होती है सर, ठीक है। और हेनरी जो है ना मैग्नेटिक इंडक्टेंस की होती है, किसकी होती है? मैग्नेटिक इंडक्टेंस की होती है, इंडक्टेंस की यूनिट होती है। ओके चलिए, हाँ सर एग्जीक्यूटिव ऑपरेशन के लिए क्या पढ़े, क्या पढ़े प्लीज बोल दीजिए। चिंटू सर आप ना क्या पढ़े, तो पहली बात तो आप शायद महाराष्ट्र से हैं, हाँ तो आप सबसे पहले तो General Science का इलेवन ट्वेल्थ तक की ऑप्टिक्स और वेव थ्योरी वहाँ तक अच्छे से पढ़े, और हिस्ट्री ऑफ indian railway और dfccil पढ़े, बस ये है। ओके अगला question, which of the following is responsible for glittering of air bubble rising through water? जो आपका एयर बबल है, ठीक है, एयर बबल है जो पानी से ऊपर राइज होता है, झाग बनते हैं, तो वो बहुत चमकता है, ग्लिटर करता है, उसका सरफेस बड़ा चमकीला शाइनी शाइनी सा लगता है। वो किस कारण होता है? Reflection of light, refraction of light, total internal reflection of light या स्कैटरिंग ऑफ लाइट। वैसे अगर मैं बताऊं, आपका जो एयर बबल है ना, ये बिहेव आपका कॉनकेव लेंस की तरह करता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, बिहेव आपका ये कॉनकेव लेंस की तरह करता है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है आपका कि जो आपका ये एक एयर बबल है, हवा का बुलबुला है जो साबुन से बना होता है, साबुन के पानी से, कौन से लेंस की तरह बिहेव करता है? तो आपका इसमें दो लेयर होते हैं, इस वजह से कॉनकेव लेंस की तरह बिहेव करता है। कौन से लेंस की तरह? Concave lens. तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो क्या हो सकता है, ठीक है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन या रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। तो इस क्वेश्चन का आंसर है option number C, total internal reflection. Total internal reflection क्या होता है? एक ना क्रिटिकल है, देखो यहाँ पे आपको मैं समझाने की कोशिश करता हूँ, देखता हूँ समझा पाता हूँ या नहीं समझा पाता। ये देखो सबसे पहले ना रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट होता है, ठीक है। रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट क्या होता है कि जब लाइट की जो लाइट वेव है, जब वो रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में एंटर करती है ना, तो वो अपने पाथ से डिफ्लेक्ट हो जाती है, और अब यहाँ पे तो मैं ऐसे हो जाती है, ठीक है, यानी नॉर्मल की तरफ आ जाती है। इस रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट के कारण ना आपका अर्ली अर्ली सनराइज, ठीक है, अर्ली सनराइज और डिलेड सनसेट देखने को मिलता है, डिलेड सनसेट देखने को मिलता है, ठीक है। अब ये ऐसा क्यों देखने को मिलता है, जरा ध्यान से सुनना। आ, ये आपका इधर हमारा पृथ्वी है, ये आपका क्या है, होराइजन है, सन आ रहा है, पृथ्वी के चारों ओर क्या है, एटमॉस्फेयर है, डेंसर मीडियम। अर्थ और सन के बीच में क्या है, वैक्यूम, रेयर मीडियम। तो लाइट वेव्स ऐसे एंटर करती है, डिफ्लेक्ट हो जाती है, तो दो मिनट पहले दिखने लगता है। सेम यही कंडीशन आपकी शाम के समय और डूबने के बाद दो मिनट तक दिख सकता है। तो early sunrise, early delayed sunset आपका किससे होता है, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के कारण। अब क्या होता है, अगर उल्टा कर दो, अगर इस प्रोसेस को मैं उल्टा कर दूं, इस प्रोसेस को उल्टा कर दूंगा, मतलब अब जो लाइट वेव है वो डेंसर से रेयरर मीडियम में अगर जा रही है तो वो अपने पा, पाथ से ना बहुत ज़्यादा डिफ्लेक्ट हो जाएगी। अपने पाथ से क्या होगी, अवे फ्रॉम नॉर्मल हो जाएगी। क्या हो जाएगी, अवे फ्रॉम नॉर्मल, इस तरीके से डिफ्लेक्ट होगी, ठीक है, इस तरीके से डिफ्लेक्ट होगी। यहाँ पर ना एक चीज़ होती है, क्रिटिकल एंगल बोलते हैं। वो क्रिटिकल एंगल है कि जब वो इतनी डिफ्लेक्ट हो कि अपने इस नॉर्मल से यहाँ से यहाँ तक पूरा 90 डिग्री का एंगल बना ले, और जब ये क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा हो जाता है तो वो उसी मीडियम में पहुंच जाती है। तो आपका ये आपका तब क्या होता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। ध्यान रखिएगा, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन आपका तभी टेक प्लेस होता है कि जब जो लाइट वेव है वो डेंसर से रेयरर मीडियम में ट्रेवल कर रही हो। किस में कर रही हो, डेंसर से रेयरर मीडियम। मैं आप सब लोगों को जो पढ़ा पा रहा हूँ क्योंकि वो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण ही पढ़ा पा रहा हूँ, क्योंकि आपका जो ऑप्टिकल फाइबर है, आपका जो ऑप्टिकल फाइबर है, यानी जो मैं इंटरनेट यूज़ कर रहा हूँ, तो वो जो यूज़ हो रहा है वो optical fibre total internal reflection पे कर रहा है। और सबमरीन में जो देखते हैं पेरिस्कोप, ठीक है, सबमरीन में जो आप देखते हो पेरिस्कोप, उसमें आपका क्या यूज़ होता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है। आदमी के शरीर में एक कैमरा टाइप या विनर टाइप देते हैं जिसे बोलते हैं एंडोस्कोप बोलते हैं, एंडोस्कोप। तो उसमें भी आपका क्या यूज़ होता है, total internal reflection. Scattering of light, जो प्रकाश की किरण है ना, वैसे आपको पता है वैलेंटाइन डे के ठीक चौदह दिन बाद 28 फरवरी को हम क्या मनाते हैं, साइंस डे मनाते हैं। क्या मनाते हैं, 28 फरवरी को हम साइंस डे मनाते हैं। तो ध्यान रखिएगा, साइंस डे वाले दिन क्या हुआ था, 28 फरवरी 1930 को सीवी रमन साहब ने एक सफ़ेद रोशनी को प्रिज्म से गुजारा था और वो सफ़ेद रोशनी सात रंगों में बट गई थी। तो वॉयलेट, इंडिगो, ब्लू ये सबसे ज़्यादा बैंड होते हैं, यानी सबसे ज़्यादा अपने आसपास के एनवायरनमेंट में एसिमिलेट यानी घुलते हैं। तो स्कैटरिंग ऑफ लाइट क्या होती है, हमारे एटमॉस्फेयर में वाटर वेपर्स और डस्ट पार्टिकल है, तो लाइट जब इनसे टकराती है तो चारों दिशाओं में यानी ऑल द डायरेक्शन में डिफ्लेक्ट होती है। और वॉयलेट, इंडिगो, ब्लू ये सारे सबसे ज़्यादा अपने आसपास के एनवायरनमेंट में एसिमिलेट होता है। इसी वजह से स्कैटरिंग ऑफ लाइट के कारण स्काई ब्लू होता है हमारा कलर, हमारा दिखाई देता है स्काई ब्लू दिखाई देता है। और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करिएगा। सेशन को भाई मजा आ रहा है सेशन में तो भाई सेशन को शेयर और लाइक जरूर करते हुए चलिएगा। बहुत बेहतरीन, बहुत बेहतरीन। चलिए आगे बढ़ते हैं और कमेंट करके जरूर बताओ दोस्तों, आर यू सेक्सटेंट, अब इसका नाम क्या है, सेक्सटेंट। तो सेक्सटेंट का हम किस में यूज करते हैं, instrument is used in measuring cloud cover, navigation, agriculture और मेडिकल ट्रीटमेंट। देखो प्लांट की ग्रोथ करने के लिए एक जगदीश चंद्र बोस थे, ठीक है, जेसी बोस उन्हें बोलते थे। उन्होंने प्लांट की ग्रोथ को मेजर करने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट बनाया था जिसका नाम था क्रेस्कोग्राफ।
ग्राफ बोलते थे उसे हम क्या बोलते थे? क्रेस्कोग्राफ। प्लांट की उसको मेजर करने के लिए एक बनाया था क्रेस्कोग्राफ। अब इसका क्वेश्चन आंसर है, अब रीजनिंग के टाइम का मेरे ख्याल से आगे पीछे होती होगी बेटा, मेरे को ध्यान नहीं है। ओके, आ, इसका इसका आंसर है वो पढ़ाता है आपको शुभम सर, इतना पता है मेरे ख्याल से, मेरे से पहले होती है या बाद में होती है। ओके, बी ऑप्शन है बिल्कुल, नेविगेशन, नेविगेशन में यूज होता है, और किस में होता है ये? नेविगेशन सी में, ठीक है, सी में, वो सी में नेविगेशन के लिए करता है सेक्सटेंट का यूज। चलिए आगे बढ़ता है। आ, इस टाइप के क्वेश्चन भी आते हैं, जरा आंसर दो जरा इसका। टू फ्लैट मिरर 60 डिग्री के एंगल पे ऐसे रखे हुए हैं, बीच में एक मोमबत्ती जल रही है, गुमनाम है कोई, तो उस मोमबत्ती की कितनी इमेजेस बनेंगी? जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। और सेशन को ना शेयर और लाइक करते हुए जरूर चलेगा। अरे चार लोगों को पसंद नहीं आया, ओहो कोई बात नहीं। जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। टू फ्लैट मिरर, ओके, हाँ सिलेस्टियल नेविगेशन बिल्कुल। अब जरा ध्यान से सुनिएगा, अगर कभी इस तरीके का क्वेश्चन आए तो नंबर ऑफ इमेजेस के लिए एक फॉर्मूला है 360 बाई थीटा माइनस वन, और इससे आप नंबर ऑफ इमेजेस को निकाल सकते हो। ओके, अब आपको कितना ही डिग्री का एंगल दे दिया जाए, 360 बाई 60 माइनस वन, तो ये आपका क्या हो जाएगा, और आपका फाइव आंसर आ जाएगा। ठीक है, नमस्कार समझी। ओके, तो इस क्वेश्चन का आंसर फाइव होगा। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, फाइव होगा। अगला क्वेश्चन, अब जरा इस क्वेश्चन का आंसर दो, इतना मैं आपके कमेंट देखता हूँ क्योंकि ये मैं पहले आपको बता चुका हूँ। आ, सर जी लास्ट ईयर वाले अप्लाई कर सकते हैं? मेरे ख्याल से उसमें जिनका रिजल्ट आ चुका है वही अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, नमस्कार Abhi Mishra, Madhu, okay very good, Kolu Naresh Kumar, <clears throat> okay okay, नहीं भाई मैथ पढ़ो। ओके, थीटा क्या होता है? थीटा भैया आपका डिग्री होता है, एंगल का यूनिट होता है थीटा। ओके, तो जल्दी से बताओ, pendulum clock made up of steel will become slow. Slow कहाँ पे चलेगी? स्लो कहाँ पे चलेगी? ओके ओके, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होता है। टेम्परेचर राइज करने पे तो स्लो होगी, मैंने आपको बताया था। मून पे ले जाओगे, मून पे ले जाओगे तो तो भी स्लो होगी, क्योंकि मून पे आपका ग्रेविटेशन अर्थ का वन बाई सिक्स हो जाएगा। लेकिन इक्वेटर पे ले जाने पे तो तेज हो जाएगी, इक्वेटर पे ले जाने पे तो तेज हो जाएगी। ओके, इक्वेटर पे तो ले जाने पे क्या हो जाएगी, तेज हो जाएगी, तेज हो जाएगी। तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा ना। ओके, इस क्वेश्चन का आंसर तो ऑप्शन नंबर बी होगा ना, इक्वेटर पर तो तेज हो जाएगी, तो option number B B will be the right answer for this. अच्छा, हम्म, आंसर दो इस क्वेश्चन का, ठीक है। Formation of rainbow, dispersion of light, coin appears Okay, coin appears raised when placed through a field of water, यानी अगर आप एक्वेरियम में सिक्का डाल दो या पानी के गिलास में सिक्का डाल दो, उभरा हुआ दिखाई देगा, पेंसिल टेढ़ी क्यों दिखाई देगी? तो ये आपका इनमें से कौन सा रिफ्रैक्शन यानी अपवर्तन के कारण कौन सा होगा? ओके, अपवर्तन के कारण कौन सा होगा, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। हम्म, अरे हाँ भाई चिंटू, पढ़ना है भाई, पढ़ना पड़ेगा, ऐसे थोड़ी है, इतने लोग अप्लाई करते हैं, बिना पढ़े कुछ काम होगा क्या? ठीक है, तो ऐसा कह रहे हो मेरे कहने से, जैसे मैंने कह दिया नहीं पढ़ना तो नहीं पढ़ोगे, <laughs> पढ़ोगे तो पढ़ोगे, वो तो आपके अंदर से मोटिवेशन होती है, ठीक है। ओके, तो जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा भाई। ओके, फटाफट जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का answer. Formation of rainbow, dispersion of light, a coin appears raised when placed through a field of water. Okay, तो इसका आंसर आपका वन टू थ्री, ठीक है, क्योंकि रिफ्रैक्शन के कारण ही आपका फॉर्मेशन ऑफ रेनबो होता है, क्योंकि वो बेंडिंग ऑफ लाइट होती है, वो चाहे वो उसमें होता है। फिर आपका डिस्पर्जन ऑफ लाइट तो होता ही होता है, और आपका ये होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है, ठीक है, option number D. Strongest force in the universe, okay, universe में सबसे ताकतवर फोर्स कौन सी है? Strongest force in the universe, universe की सबसे ताकतवर फोर्स बताओ। ओके, नहीं, रेनबो स्कैटरिंग ऑफ लाइट से नहीं होता, स्कैटरिंग ऑफ लाइट से तो आपका वो होता है सर जी। वैसे रेनबो ना आपका दो से होता है, डिस्पर्जन ऑफ लाइट से होता है और रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट से होता है, ठीक है। स्कैटरिंग ऑफ लाइट से आपका कलर ऑफ स्काई ब्लू दिखाई देता है, ठीक है, अक्की आपको बता रहा हूँ। ओके, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर है। Strongest force in nature, okay, strongest force in nature क्या होता है, ठीक है, ये बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। Strongest face of nature, okay, जल्दी से बताओ। हाँ ओके अमन, मैं सब सुन लिया सुन लिया। देखो यार यहाँ पे क्या होता है, डिस्पर्जन ऑफ लाइट क्या होता है। <clears throat> डिस्पर्जन ऑफ लाइट, एक मिनट ये पिछला क्वेश्चन देख, देख देखा देता हूँ इन्हें। ये देखो डिस्पर्जन ऑफ लाइट क्या होता है, जब वाइट जो होती है ना, वाइट लाइट सात रंगों में बट जाती है, ठीक है, ये आपका डिस्पर्जन ऑफ लाइट बोला जाता है। क्या बोला जाता है? Dispersion of light. जब वाटर बबल होता है, ठीक है, ये एक लेंस की तरह काम करता है, जलवाष्प होते हैं, तो उसमें जब लाइट रे एंटर करती है और फिर सात रंगों में बंटती है ना, तो इस कारण रिफ्रैक्शन और डिस्पर्जन के कारण हमें रेनबो दिखाई देता है, ठीक है। आगे बढ़ता है, स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स कौन सी है हमारी? तो स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स आपकी न्यूक्लियर फोर्स है। ग्रेविटेशनल फोर्स आपकी वीकेस्ट फोर्स है। ये क्या है आपकी वीकेस्ट यानी सबसे कमजोर बल है। ओके, बिल्कुल बिल्कुल। तो आपकी जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो क्या है, आपकी सबसे वीकेस्ट फोर्स है, सबसे कम है। ओके, इसमें आपकी क्या है, सबसे वीकेस्ट स्टोर है। ओके सर, डी है डिटेल कीजिए ना। अरे कल्याण तुम आज ही आए हो, ठीक है, इससे पहले मैं डिटेल में ही पढ़ा रहा हूँ, कल भी देखोगे लेक्चर और डिटेल में ही कराया है। ओके हाँ, वीकेस्ट फोर्स है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Absorption of ink by blotting paper. Okay, absorption of ink. अब चाहे मोमबत्ती में आपका वैक्स का ऊपर जाना हो, लालटेन या आपका दिए में आ, तेल का या घी का ऊपर जाना हो, तो वो उस किसका कारण क्या होता है, वो होता है आपका एडेसिव फोर्स। दो टाइप की फोर्स होती है, एडेसिव फोर्स और कोहेसिव फोर्स। तो जो होता है ये किसके कारण होता है, कैपिलरी एक्शन। कैपिलरी एक्शन में क्या होता है, एडेसिव फोर्स होती है। क्या होती है, एडेसिव फोर्स। तो कैपिलरी एक्शन फिनोमिना इसे हम बोलते हैं। ओके ओके, इसमें पोस्टिंग कहाँ मिलती है सर, इसमें पोस्टिंग रेलवे स्टेशन पे मिलती है, ठीक है। ओके, और घर के पास तो आ, नहीं मिलती है, ठीक है। <clears throat> इसमें जोन बटे हुए हैं, ठीक है। अभी मेनली तो ये ईस्टर्न और वेस्टर्न सेक्टर पे ही चलता है, तो आपका जो मेनली पोस्टिंग होगी राजस्थान, पंजाब से लेकर राजस्थान और, और पंजाब से लेकर आपका इधर उत्तर प्रदेश और बिहार और होते हुए कोलकाता तक होगा, ठीक है। ओके भाई, एक क्वेश्चन एक बार ही पूछा करो, चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। What is the unit of atmospheric pressure. तो पहले बात तो ये हाँ, ये क्वेश्चन थोड़ा सा टेक्निकल तौर पे गलत है। एटमॉस्फेरिक प्रेशर को जो हम मेजर करते हैं ना, वो हम मेजर करते हैं बैरोमीटर, ठीक है, बैरोमीटर। तो अभी जहाँ पे मैं दिल्ली में हूँ इस वक्त, तो थोड़ी देर पहले बहुत मामला शांत हो रहा था क्योंकि बैरोमीटर में प्रेशर कम हो गया था, तभी एकदम से बारिश बादल वगैरह आ गए। बैरोमीटर, तो बैरोमीटर में आपका जो होता है ना, बार में यूनिट होती है, बार में। वैसे यहाँ पे प्रेशर की जो ऑटोमेटिक यूनिट होती है वो आपके पास्कल होती है, तो इस वजह से पास्कल लगाएंगे। ओके ओके, आगे बढ़ते हैं। During the motion of the projectile fired from the earth surface, पृथ्वी की सतह से प्रक्षेपित जो किया जाता है सतह से गति, उसकी इक्वल इक्वल मोशन, मतलब इक्वल क्या होती है, इसकी काइनेटिक एनर्जी रिमेन्स कांस्टेंट होती है। अब देखो प्रोजेक्टाइल ऐसे फायर किया जाता है, ठीक है, तो यहाँ तो उसकी काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होती है, ओके, यहाँ पे फिर ज़्यादा हो जाती है, यहाँ पे उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, कम होती है। मोमेंटम उसका कांस्टेंट नहीं होता, लेकिन उसकी जो आपकी हॉरिजॉन्टल, उसकी जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है ना, यहाँ पे इस रीजन में उसकी जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट वेलोसिटी है वो सेम रहती है यहाँ पे, यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी इसका right answer, option number D in okay रहता है, ठीक है। और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करिएगा, ठीक है, सेशन को शेयर और लाइक जरूर करिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन माइक्रोवेव, ध्यान रखिएगा सैटेलाइट जो होता है, ठीक है, सैटेलाइट जो होता है, सैटेलाइट को कंट्रोल जो करते हैं, सैटेलाइट से जो हमारा कम्युनिकेशन होता है, ठीक है, सैटेलाइट से हमारा जो कम्युनिकेशन होता है वो माइक्रोवेव के द्वारा करा जाता है। किसके द्वारा? माइक्रोवेव, क्योंकि जो बाकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है ना, वो आयनोस्फीयर से टकराकर वापस अर्थ एटमॉस्फेयर में आ जाती हैं। तो आपका जो माइक्रोवेव होता है ये आपका कौन सी ट्यूब से बना होता है? तो इसमें कैलिस्ट्रॉन और मैग्नेट्रॉन दो ट्यूब्स होती हैं। इसमें कैलिस्ट्रॉन और मैग्नेट्रॉन दो ट्यूब होती हैं, उनसे ही आपका बना होता है माइक्रोवेव ओवन। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। To keep drinks at the same temperature for the quite some times the walls of thermos bottle are coated with aluminium paint, lead powder, silver layer, mercury layer. देखो मरकरी लेयर तो बिल्कुल नहीं होगी, क्योंकि आपको पता है मरकरी अगर हमारे शरीर में चला जाता तो मिनी माटा डिजीज हो जाता। कौन सा होता है? मिनी माटा डिजीज हो जाता। मरकरी तो कभी नहीं होगा। लेड जो होता है ये पॉइजनस होता है। लेड क्या होता है आपका? पॉइजनस होता है, तो ये भी नहीं होगा, ठीक है। <coughs> तो इसमें से आपका एल्युमिनियम या सिल्वर, तो आपका सिल्वर होगा इसका आंसर, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। ओके ओके, इसका आंसर क्या होगा आपका? सिल्वर होगा, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। अब जरा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, क्या जो हीट है ना, ठीक है, हीट एक बॉडी से दूसरी बॉडी में या एक प्लेस से दूसरे प्लेस से जो ट्रांसफर होती है तीन मीडियम से होती है, ठीक है। अब वो तीन मीडियम कौन कौन से होते हैं आपके? नंबर वन कंडक्शन, ठीक है, कंडक्शन मेटल्स जो होते हैं वो कंडक्शन से गर्म होते हैं। फिर नंबर टू कन्वेंशन, कन्वेक्शन, ये आपका संवहन, आपका लिक्विड और गैसेस आपका कन्वेक्शन से गर्म होते हैं। और नंबर थ्री आपका रेडिएशन, जो सबसे ज़्यादा हीट लॉस होता है ना रेडिएशन होता है। तो थर्मस में जो सिल्वर लेयर लगाई जाती है और वो जो से होता है उसमें आपका रेडिएशन को ही रोका जाता है, इस वजह से वो काफ़ी समय तक गर्म रह पाता है। अगला question, which of the following is not a electromagnetic wave? निम्नलिखित में से कौन सी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव नहीं है? X-ray, X-ray is electromagnetic wave. अभी कोरोना में एम्स के जो डायरेक्टर है रणदीप गुलेरिया, उन्होंने कहा कि ज़्यादा सीटी स्कैन मत करो, तो कंप्यूटराइज टोमोग्राफी जो होता है उसमें एक्सरेज की ही हम क्या करते हैं, यूज़ करते हैं। सीटी स्कैन हो या आपका कंप्यूटर या एक्सरेज, इसका जो अभी इसकी जो इन्वेंशन और आविष्कार था वो किसने करा था? विलियम रॉन्टजन ने करा था। किसने करा था? विलियम रॉन्टजन ने करा था। रेडियो वेव्स आपकी दो टाइप की होती हैं, एक होती है शॉर्ट रेडियो वेव्स, ओके, दोनों ही कम्युनिकेशन के लिए यूज होती हैं, और एक होती है long radio waves. Long radio waves आपका मार्कोनी ने डिस्कवर करी थी और शॉर्ट रेडियो वेव्स आपका हेनरिच हर्ट्ज ने करी थी। कैथोड रेज आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव नहीं होती है। इंफ्रारेड वेव हम यूज करते हैं टीवी रिमोट में, किस में यूज करते हैं? टीवी रिमोट में यूज करते हैं। और इंफ्रारेड के बारे में एक चीज ध्यान रखो, इंफ्रारेड वेव्स जो है ये इसके जो डिस्कवर करी थी वो करी थी विलियम हर्शल ने करी थी। किसने करी थी? विलियम हर्शल ने इसका डिस्कवरी करी थी। ओके, वेरी गुड। हाँ चलिए, हाँ ओके, नहीं अभी हुई नहीं, सारे आपको क्लासेस करा रहा हूँ, ठीक है, एक ही सब्जेक्ट पर ध्यान थोड़ी रखना Sanjeev Singh sir. Okay, the important nuclear fuel available in India in abundance, Bharat में केरल में पाया जाता है, लेकिन इंडिया के पास अभी टेक्नोलॉजी नहीं है उस फ्यूल को यूटिलाइज करने की, ठीक है, उस फ्यूल फ्यूल को यूज़ करने की इंडिया के पास अभी उतनी टेक्नोलॉजी नहीं है। वो है फ्यूल आपका थोरियम। वर्ल्ड में सबसे लार्जेस्ट जो पाया जाता है वो किस में पाया जाता है? केरल में थोरियम पाया जाता है। अच्छा, यूरेनियम की बात करूं, यूरेनियम तो यूरेनियम आपका सबसे ज़्यादा जो है वो कजाकिस्तान में है। किसमें? कजाकिस्तान में। ये अलग बात है, जो प्रोड्यूस जो करता है वो सबसे ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया करता है और एनरिच जो करता है वो सबसे ज़्यादा कनाडा करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Hair shaving of brush clings together when removed from water due to, अगर आप कोई भी दाढ़ी बनाने वाला ब्रश है उसे पानी में डालो तो उसके बाल चिपक क्यों जाते हैं आपस में? क्योंकि उनके बीच में जो सरफेस टेंशन है ना वो ख़त्म हो जाती है। सरफेस टेंशन यानी पृष्ठ तनाव आपका कम हो जाता है। जो साबुन है वो पानी के द्वारा जो मैल को साफ जो करता है उसका कारण भी ये है कि आपका जो साबुन है यानी आपका जो सोप है वो पानी के सरफेस टेंशन यानी पृष्ठ तनाव को कम कर देता है। पानी के, के ऊपर तेल की बूंद जो है वो तैरती क्यों है, उसमें मिलती क्यों नहीं है? उसका रीज़न क्या है कि पानी का यानी जल का जो पृष्ठ तनाव होता है वो तेल के से ज़्यादा होता है। आगे स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ आपका मिल्क किससे मेजर करते हैं, ठीक है, तो देखो विस्कस विस्कोसमीटर से हम विस्कोसिटी को मेजर करते हैं। किसको मेजर करते हैं? विस्कोसिटी को मेजर करते हैं विस्कोमीटर से। ओडोमीटर से बाइक वगैरह में लगा रहता है, डिस्टेंस मेजर करते हैं। क्या करते हैं? डिस्टेंस मेजर करते हैं। हाइग्रोमीटर से आपका ह्यूमिडिटी को मेजर करते हैं। किसको मेजर करते हैं? ह्यूमिडिटी को मेजर करते हैं। और इस क्वेश्चन का आंसर है हाइड्रोमीटर। वैसे अगर हम प्योरनेस से देखें तो मिल्क की अगर बात करें, मिल्क में देखा जाता है कि फैट कंटेंट कितना है, तो वो आपका लैक्टोमीटर से करता है। वो किससे करते हैं? लैक्टोमीटर से हम उसे कैलकुलेट करते हैं। और सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। ओके ओके, जल्दी से बिल्कुल आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की। और सेशन को ना शेयर और लाइक जरूर करेगा दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Name the property of metal can be drawn into wires. Sonorous जो होते हैं, जो मेटल तो हमेशा सोनरस होता है, घंटा बजा टन जो आवाज आती है वो सोनरस होता है। डक्टाइल का मतलब होता है आपका कि वायर में बदला जा सकता है। सबसे ज़्यादा जो डक्टाइल मेटल होता है वो आपका गोल्ड होता है, ठीक है। एक मिलीग्राम गोल्ड से आप 200 मीटर तक की वायर बना सकते हैं। मेलिएबल का मतलब होता है आधात वर्धनीय, इसे आपका मतलब होता है शीट में बदला जा सकता है। किसमें? शीट में। और ध्यान रखिएगा सबसे ज़्यादा मेलिएबल मेटल भी आपका गोल्ड और सिल्वर होता है, ठीक है। गोल्ड और सिल्वर हम तभी तो मिठाइयों पे और हनुमान जी पे लगाते हैं ना परत। कंडक्टिविटी यानी ये तो क्या होता है कि सुचालक होते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी बी इसका राइट आंसर हो, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। ओके, आगे सोल्डिंग में हम किसका यूज करते हैं? सोल्डर यूज करते हैं ना। सोल्डिंग में हम किसका यूज करते हैं? तो सोल्डिंग जो टांका लगाने के लिए यूज करते हैं आईसी वगैरह में, इंटीग्रेटेड चिप्स में या किसी इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट में, तो हम जो सोल्डिंग में यूज करते हैं वो किसका यूज करते हैं? टिन और लेड का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? टिन और लेड को यूज करते हैं। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। और सेशन को ना शेयर और लाइक जरूर करेगा। कल चार बजे दोबारा क्लास होगी और कल चार बजे भी हम कल केमिस्ट्री पे बेस्ड क्वेश्चंस करेंगे। किस पे बेस करेंगे? केमिस्ट्री पे। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। अभी दो तीन दिन हम बिल्कुल कैसे करेंगे, General Science पे अपना फोकस रखेंगे, तो सभी लोग हाजिर रहिएगा जनाब। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, बर्निंग ऑफ हाइड्रोजन। पता है नासा के जब अभी कभी आप डिस्कवरी वीडियो देखना और क्लोज शॉट वाले वीडियो देखना नासा के, जिसमें वो अपने रॉकेट्स को या स्पेस क्राफ्ट को अंतरिक्ष में भेजता है, तो जब देखोगे ना आप उसमें, तो आप देखोगे ना जब वो रॉकेट उड़ता है तो उसके बाद ना वहाँ पे बारिश होती है या बर्फ गिरती है। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन को जब हम गर्म कर जलाते हैं तो उससे आपका बारिश उत्पन्न होती है, यानी वाटर प्रोड्यूस होता है। क्या होता है? वाटर प्रोड्यूस होता है। अरे बिल्कुल इसमें ही सेशन में के बाद आपको पीडीएफ आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है, ओके। चलिए वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन, हाइड्रोजन कैसे ऑब्टेन किया जाता है? ठीक है, हाइड्रोजन को कैसे ऑब्टेन किया जाता है? तो हाइड्रोजन को ऑब्टेन किया जाता है रिएक्शन विद मेटल के साथ। ओके, हाइड्रोजन को ऑब्टेन कैसे किया जाता है? रिएक्शन विद मेटल के साथ हाइड्रोजन को ऑब्टेन किया जाता है, ध्यान रखिएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। और अगला क्वेश्चन, ये क्या हो रहा है भाई? चलो एक क्वेश्चन दो बार हो गया। Okay, the substance used as moderator. देखो एनरिको फर्मी ने, ठीक है, एनरिको फर्मी ने आपका 1940 में इन्वेंशन करी थी न्यूक्लियर रिएक्टर की। न्यूक्लियर रिएक्टर में आपका न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन होता है। क्या होता है? Nuclear fusion, sorry nuclear fusion नहीं होता, फिजन होता है, ठीक है, फिजन रिएक्शन होता है। और उसमें हैवी वाटर जिसे deuterium oxide D U D U two O बोलते हैं, हैवी वाटर जिसे ड्यूट्रम ऑक्साइड होता है, ये आपका मॉडरेटर के तौर पे काम करता है, मॉडरेटर और कूलेंट के तौर पे काम करता है। तो ऑप्शन नंबर ये आइसोटॉप होता है हाइड्रोजन का, ठीक है, ये क्या होता है? आइसोटॉप होता है हाइड्रोजन का। और तो गाइज ये आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, ध्यान रखिएगा, इनको पीडीएफ जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। और ध्यान रखिएगा adda247 पर 72% डिस्काउंट चल रहा है, इसका आप फायदा उठा सकते हैं। और अगर आप एग्जीक्यूटिव, देखो यहाँ पे यूट्यूब पे तो पूरी जी जान से पढ़ा रहा हूँ, लेकिन फिर भी अगर आप कोई एक्स्ट्रा केयर चाहते हैं तो हमारा ये dfccil का जो आप बैच ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी है। adda247 पर विजिट करें, capital U one nine one discount code को यूज़ करें, 72% डिस्काउंट ऑफर का फायदा उठाइएगा। बाकी अगर आप इंजीनियरिंग के कर रहे हो तो इंजीनियरिंग के लिए भी सेपरेट बैचेज है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। मेरा नाम है जीवेश कुमार, मैं कल मिलूंगा आपको एसिड बेस एंड सॉल्ट और मेटल एंड नॉन मेटल्स के क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए मेरी तरफ से सभी को जय हिंद, जय Bharat, God bless you all, bye bye, thank you very much.